खुश आमदीद सबको। तो मैं जो हूँ एक बहुत क्विक चेक लिस्ट देने लगी हूँ सबको, जिसमें मैं इंफॉर्मेशन देने वाली हूँ रेड लिस्ट कंट्री की चेक लिस्ट। तो मैं और मेरी फैमिली जो है हम UK से, हम UK तक आए हैं रेड लिस्ट कंट्री से। तो रेड लिस्ट कंट्री से UK में इस वक्त हम लोग होटल में हैं और हम स्टे कर रहे हैं। हमारा डे सिक्स इस वक्त चल रहा है। तो मैंने क्विक वीडियो बनानी है जिसमें आपको मैं सब इन्फॉर्मेशन दे सकूं ताकि आप इस चेक लिस्ट को फॉलो करें एंड होपफुली आप सही तरह से UK आ सकें। सबसे पहले जो है आपको अपने पासपोर्ट और टिकट्स की ज़रूरत है। अगर आप ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर हैं तो कोई मसला नहीं है आने का, आप आ सकते हैं। अगर आपके पास कोई भी वीज़ा है like spouse visa, work visa, dependent visa, उसके अलावा इंडेफिनिट लीव टू रिमेन, आप आ सकते हैं। आपको इंश्योर करना होगा कि आपका जो स्टूडेंट वीज़ा है वो वैलिड है और उस स्प्रिंग और समर 2021 के लिए वो बिल्कुल वैलिड है। एज़ लॉन्ग एज़ आपके पास प्रूफ है बिल्कुल ठीक है। उसके अलावा आप गवर्नमेंट वेबसाइट चेक करते रहें और अपनी अगर नए स्टूडेंट हैं तो यूनिवर्सिटी या कॉलेज की साइट को चेक करें, बिकॉज़ उसमें थोड़ी सी अगर एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट्स है, लेटर वगैरह, उसमें वो बहुत क्लियर होगा। तो अदरवाइज़ जनरल आप आ सकते हैं। आपको एक नेगेटिव कोविड टेस्ट की ज़रूरत है जो एटलीस्ट सेवेंटी टू आवर्स पहले लेना ज़रूरी है, उससे ज़्यादा नहीं। मेक श्योर कीजिएगा कि आप चेक करें कि आपकी जो एयरलाइन है वो एक्सेप्ट करती है। अब अगर पाकिस्तान से आ रहे हैं तो चुगताई लैब, शौकत खानम हॉस्पिटल, आगा खान वगैरह। अब टर्किश एयरलाइंस जो है उनके कुछ अप्रूव्ड लिस्टर्स लिस्ट्स हैं, तो आप अपनी लिस्ट को चेक करें। मेक श्योर कीजिएगा seventy two hours maximum fly first flight से पहले। अगर आपकी कनेक्टिंग फ़्लाइट है तो वो भी आपके फ़र्स्ट फ़्लाइट से पहले सेवेंटी टू आवर्स पहले। अगर आपको फोर्टी एट आवर्स पहले लेना है एक्सीलेंट, लेकिन इंश्योर कि आपका जो टेस्ट का रिज़ल्ट है वो टाइम पे आ जाए। तीसरा, आपको पैसेंजर लोकेटर फॉर्म फिल करना है। Passenger locator form UK gov website के ऊपर है। अब वो आप सिर्फ 48 आवर्स फ्लाई करने से पहले कर सकते हैं। अगर आपको 24 आवर्स अगेन करना है या एक दिन करना है, डेढ़ दिन पहले, नो प्रॉब्लम, लेकिन मैक्सिमम दो दिन पहले आप कर सकते हैं उसको फिल, क्योंकि जब वो रिकॉर्ड में आएगा उनके सिस्टम में तो फिर यहाँ पे आके भी उनको आपको रिसीव करना है। तो 48 आवर्स पहले। तो ये ना समझे कि मैं ऑनलाइन फिल कर दिया तो काम ख़त्म, नहीं। 48 आवर्स पहले आप अपनी फ़्लाइट का टाइम चेक करें और उससे पहले आप वर्कआउट करें। मेक श्योर अगर अगर सेम डे आप कर रहे हैं तो मेक श्योर आप जब फिल कर रहे हैं सब कुछ, आपके पास प्रिंटिंग फैसिलिटी तो हो, तो ताकि आपके पास हार्ड कॉपी हो हर चीज़ की। और अब चौथी चीज़ जो है वो क्वारंटीन पैकेज सबसे ज़रूरी है। वो गवर्नमेंट वेबसाइट पे, गॉव डॉट यू के की वेबसाइट पे recommended only C T M है इस वक्त, जो है corporate travel management. C T M की खुद की वेबसाइट है, आप उसको फिल इन करें और आप उसको बुकिंग करें। आप यहाँ से भी कर सकते हैं अगर आपको कोई यहाँ पे रिश्तेदार है, लाइक स्पाउस या कोई भी है। अगर आप बाहर हैं इंडिया में, पाकिस्तान, बांग्लादेश, फ़िलीपींस, तो आप उधर भी आप फिल इन करके ऑनलाइन आपको कॉन्फर्मेशन ईमेल हो जाएगी। अगर आप उनको फ़ोन करके करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, लेकिन वो फ़ोन उठाते नहीं हैं, तो आपको रात को करना बेस्ट ऑप्शन है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
तो वो है सी टी एम पोर्टल। इन चीज़ों के बगैर आपको आने ही नहीं देंगे, क्योंकि ये बार बार आपकी चेकिंग होगी, हर जगह पे आपकी चेक करेंगे। तो ये passport, ticket, negative Covid test which is a fit to fly test, passenger locator form for the UK, quarantine package booking, ये सारी चीज़ें। अगर आप कोई और वीज़े वगैरह पे है तो उनके सारे प्रूफ आपको चाहिए। ऐसे ना आए कि मतलब आपके पास कोई और कंट्री का पासपोर्ट है लेकिन कोई रेजिडेंसी राइट यहाँ पे नहीं है। प्लीज़ इंश्योर कीजिएगा कि आप जो है गव की वेबसाइट रेगुलरली चेक कर रहे हैं और उसके अलावा जो है आप अपनी कोई यूनिवर्सिटी कोई भी साइट्स जो है उनको बार बार मॉनिटर करते रहें, क्योंकि यहाँ पे कानून बदलते हैं बार बार। तो हम लोग जो है, हम लोग कराची से आए थे वाया इस्तांबुल, इस्तांबुल से बर्मिंघम। बार बार इतनी बार उन्होंने चेक किए हमारे डॉक्यूमेंट्स और हमारे साथ भी ऐसे पैसेंजर्स थे जिन्होंने पैसेंजर लोकेटर फॉर्म को फिल नहीं किया और उनको नहीं बोर्ड होने दिया उन्होंने। तो प्लीज़ इंश्योर दैट ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास है। बहुत आसान और सिंपल है ये सब फिल करना, इतने मुश्किल नहीं है। सिंपली आपकी बुकिंग्स, आपके पासपोर्ट नंबर, आपके फ्लाइंग कंट्रीज़ एक्सेट्रा ऐसे क्वेश्चंस हैं। तो आप अगर कोई भी सवाल जवाब किसी के पास है तो वो मुझे पूछ सकते हैं। मुझे और भी क्वेरी आई थी, एक थी ऑफ द प्राइसिंग। तो एक एडल्ट के एक हज़ार सात सौ पचास पाउंड, अगर कोई एक्स्ट्रा एडल्ट है उसी बुकिंग में तो उनके सिक्स हंड्रेड एंड फिफ्टी, साढ़े छः सौ पाउंड एक्स्ट्रा लगेंगे। तो जैसे मैं और मेरे शौहर हैं, मी एंड माय हस्बैंड, तो one seven one thousand seven hundred fifty उनके, छः सौ पचास मेरे, दोनों साथ में हमारा एक कमरा। और अब हमारे पास दो बच्चे भी हैं, तो अगर पाँच से ऊपर आपका कोई भी बच्चा है तो उनके तीन सौ पच्चीस पाउंड लगेंगे। अगर आपके पाँच से कोई छोटा बच्चा है तो वो फ्री है। तो हमारे लगे हैं एक हज़ार सात सौ पचास, साढ़े छः सौ पाउंड और तीन तीन सौ पच्चीस पाउंड। तो ये हमारे तीनों की बुकिंग थी। और जो छोटी है वो दो साल की है तो वो बिल्कुल फ्री है। आपका जो day two and day eight का टेस्ट है, जो कोरोना टेस्ट आपको करना पड़ता है, वो होटल में इंक्लूडेड है, तो वो उस प्राइस के अंदर ही है। आपको वो देंगे टेस्ट, आप टेस्ट करके उसको वापस पैकेज करके आप अपने कमरे के बाहर रख देंगे और वो आपको रिज़ल्ट प्रोवाइड कर देंगे। आपको अपना टेस्ट भी रजिस्टर करना पड़ता है और बहुत इजी है एन एच एस वेबसाइट पे। अगर आप नहीं कर सकते तो आप वन वन नाइन को डायल कर सकते हैं और अपनी डिटेल्स ओवर द टेलीफोन दे सकते हैं, लेकिन ये आप बाद में करेंगे जब आप होटल में आ चुके होंगे। उसके अलावा फूड एंड ड्रिंक इंक्लूडेड है, यहाँ पे तीन वक्त का खाना मिलता है। आपके पास चॉइसेस होती हैं, कुछ वेजी ऑप्शंस भी हैं, कुछ हलाल ऑप्शंस भी हैं। मैंने एपिसोड टू में अपना सबसे पहले जो मील दिखाया है और मैं कुछ और एपिसोड्स लगाऊंगी जो बहुत डिटेल्ड है, आप उसमें भी देख सकते हैं। लेकिन जस्ट टू क्लैरिफाई कि ये एक बहुत क्विक चेक लिस्ट थी। फाइनली एक्सरसाइज यहाँ पे अलाउड है तीन से चार बार बीस बीस मिनट। लेकिन यहाँ का स्टाफ जो है, हम लोग क्राउन प्लाजा में है, वो काफ़ी फ्लेक्सिबल है। वो बोल रहे हैं नो प्रॉब्लम, अगर आप ज़्यादा जाना चाहते हैं तो हम थोड़े से फ्लेक्सिबल हैं, वो जाने देते हैं। यहाँ पे हमारे पास टीवी है। टीवी कुछ ज़्यादा स्मार्ट नहीं है, तो इस पर कोई नेटफ्लिक्स, यूट्यूब नहीं है, लेकिन हमारे पास अपनी खुद की टेक्नोलॉजी है, लैपटॉप है, टैबलेट है, ऐसी चीज़ें हैं। वाईफाई फ्री ऑफ चार्ज है, तो रेस्ट अश्योर्ड अपने लिए एंटरटेनमेंट लेके आएँ। और ज़्यादा सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि आप stay safe, wear your mask, carry your sanitizer. जहाज़ में भी आपको सैनिटाइज़र मिलेगा, मल्टीपल लोकेशन पे आपको देंगे, तो आप रेस्ट अश्योर्ड करें कि आप होपफुली आ सकेंगे यहाँ पे UK के अंदर। कोई भी सवाल जवाब अगर किसी को भी है तो please feel free and comfortable and I try my best to answer. But सबसे बड़ी एडवाइस मैं यही दे सकती हूँ कि आप गव की वेबसाइट चेक करते रहें, बिकॉज़ उस पर सब कुछ क्लियरली लिखा है। Thank you.